मैं शिखा श्रीवास्तव, मेरे चैनल Tips Theatre में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज फिर आपके लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ, तो चलिए देखते हैं उस वीडियो को।
बारिश का मौसम हरियाली लेकर आता है, परंतु साथ ही साथ हरियाली के इस समय पौधों में कीड़े लगने का डर सबसे ज़्यादा होता है। चाहे मिट्टी में फंगस लग जाए, पौधों में फंगस लग जाए, या एफिड्स का अटैक हो जाए, या फिर मिली बग्स का अटैक हो जाए। और ख़ासकर बारिश के मौसम में ही इन सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा डर रहता है। तो आज मैं आपको घर पर ही अपने पौधों को कीड़ों से बचाने के लिए बिल्कुल नेचुरल वे में 100% इफ़ेक्टिव ऑर्गेनिक इंसेक्टिसाइड बनाना बता रही हूँ। आप देख रहे हैं ये मेरे घर का मिर्ची का पौधा है। मिर्च के मैंने कम से कम चार से पाँच वीडियो आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। घर की सूखी लाल मिर्च से ही मैंने इस पौधे को लगाया था। इसका वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। मिर्ची की क्वालिटी आप देख सकते हैं, बहुत ही हेल्दी हैं। और ये जो हरी मिर्चियां हैं दोस्तों, यदि हम इसे लंबे समय तक नहीं तोड़ते हैं तो ये लाल हो जाती हैं। मुझे जब भी ज़रूरत होती है चार से पाँच हरी मिर्च मैं रोज़ तोड़ लेती हूँ। तो एक पौधा तो मेरा बहुत ही हेल्दी दिख रहा है दोस्तों, जिसमें बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग हुई है, परंतु इसके पास ही एक दूसरा मिर्च का जो पौधा लगा है दोस्तों, उसमें कीड़े लगना शुरू हो गए हैं। और मिर्च के पौधे में पत्तियों, पत्तियां जो कि कर्ल होने लगती हैं, इस रोग को हम बोलते हैं मुरोड़िया रोग, और इंग्लिश में इसे कहा जाता है लीफ कर्ल। लीफ कर्ल में पत्तियां गोल गोल मुड़ने लगती हैं और पौधों से फ्रूटिंग होना बंद हो जाती है, या फिर मान लीजिए फ्लावरिंग होती भी है तो फूल टूटकर गिर जाते हैं। तो सबसे पहले तो मिर्च के पौधे की देखभाल में दोस्तों आपको हर सप्ताह इसकी गुड़ाई करना ज़रूरी है। जितनी बढ़िया हम मिट्टी की गुड़ाई करते हैं उतना बढ़िया एरिएशन होता है, हवा जाती है पौधों की जड़ों तक के, और हमारे पौधे बहुत अच्छे स्वस्थ रहते हैं। आप इस मिर्ची के पौधे की पत्तियां देखें और हेल्दी वाले पत्तियां, दोनों में कंपैरिजन दिखा रही हूं दोस्तों। जो हेल्दी पत्तियां हैं बिल्कुल स्ट्रेट दिख रही हैं आपको, बिल्कुल हरी चमकदार सीधी, परंतु जिन पत्तियों में ये रोग लगा है, ये कीड़े लग गए हैं दोस्तों, उनकी जो पत्तियां हैं वो आपको बिल्कुल मुड़ी हुई दिखाई देंगी। तो ये मेरा हेल्दी पौधा है। तो आ, आज जो हम ये आपको नेचुरल कीटनाशक मैं आपको बता रही हूँ, आप इसे अपने किसी भी पौधे में डाल सकते हैं, किसी भी सब्जी के पौधों में यदि आपको ऐसा लग रहा है उसमें कीड़े लग गए हैं। ये देखिए, ये मिर्च के पौधों में इसे बोलते हैं लीफ कर्ल, पत्तियां गोल गोल मुड़ने लग जाती हैं, फूल टूट कर गिर जाते हैं। और मान लीजिए फ्रूटिंग होती भी है ना दोस्तों, तो बहुत ही छोटे साइज़ के फ्रूट होते हैं, हेल्दी नहीं होते हैं। आप देख सकते हैं इस पौधे में जो भी हरी मिर्च लगी है बिल्कुल छोटी-छोटी लगी है, और जो मेरा मिर्च का हेल्दी प्लांट है जिसमें रेड कलर की मिर्चियाँ लगी हैं, उसमें मिर्ची का साइज़ भी बहुत अच्छा है।
तो ये लीफ कर्ल का जो रोग है दोस्तों, ये कीड़े लग, कीड़ों के अटैक से ही इन पौधों में लग जाता है और जिससे हमें बचाव करना ज़रूरी है, नहीं तो हमारे जो बगीचे में और पौधे हैं उनमें भी बीमारी लग जाएगी। तो इस जो हम नेचुरल वे में आज हम जो पेस्टिसाइड बना रहे हैं दोस्तों, बहुत ही बढ़िया है। किसी भी पौधे में आप डालें, कोशिश करें जब भी आप पेस्टिसाइड का छिड़काव करें तो वो हमेशा शाम के समय करें या फिर सुबह के समय करें, अर्ली मॉर्निंग करें। तेज़ धूप में आप इस ऑर्गेनिक जो हम पेस्टिसाइड बना रहे हैं इसका छिड़काव कभी भी ना करें, नहीं तो पौधे कई बार इसे सहन नहीं कर पाते हैं। और बाज़ार के किसी भी केमिकल वाले पेस्टिसाइड को का छिड़काव भी कभी ना करें। बेकिंग सोडा लिया है, जिसे कि हम खाने वाला सोडा भी कहते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहा जाता है। मात्र पाँच रुपए का ये पैकेट आता है, आपको किसी भी किराना दुकान में मिल जाएगा। केवल एक छोटी चम्मच आपको बेकिंग पाउडर लेना है दोस्तों, सॉरी बेकिंग पाउडर नहीं, बेकिंग सोडा लेना है। आपको बेकिंग पाउडर बिल्कुल नहीं लेना है। खाने वाला मीठा सोडा या बेकिंग सोडा भी कहा जाता है। तो बस एक लीटर पानी लीजिए, आप उसमें ये आधा चम्मच सोडा आप कम बनाना चाहते हैं तो आप कम भी बना सकते हैं, और अगर ये पानी बच भी जाए तो आप बाकी दूसरे पौधों में भी इसका स्प्रे कर सकते हैं। और साथ ही हम इसमें डालेंगे कोई भी डिश वॉश जो भी आपके पास है, सिर्फ एक या दो बूंद ही आपको डालना। आप देख सकते हैं केवल एक ड्रॉप ही मैंने इसमें निक-, निकाला है चम्मच में और इसमें मिक्स कर दिया है। तो आप ये ना सोचें दोस्तों, ये जो बेकिंग सोडा है बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शक्तिशाली ये पेस्टिसाइड है और इसका यूज़ आप अगर करेंगे ना तो आप देखेंगे हमारे पौधे बिल्कुल ही स्वस्थ रहेंगे। और यहाँ पर मैंने लिया है नीम ऑयल। अगर आपके पास मान लीजिए नीम ऑयल नहीं है दोस्तों तो कोई बात नहीं, आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, एक से दो बूंद ही लेना है। ज़्यादा बना रहे हैं तो दो बूंद लें, मैंने आपको एक छोटे कप में ही बताया है तो इसलिए मैंने और भी कम क्वांटिटी का लिया, एक ड्रॉप ही काफ़ी है। अब आप देख सकते हैं नीम ऑयल पूरी अच्छी तरह से पानी में घुल गया है, इसीलिए तो पानी में घोलने के लिए हम इसमें किसी भी डिश वॉश का उपयोग करते हैं। आप चाहें तो कोई शैम्पू की एक बूंद भी डाल सकते हैं ताकि तेल अच्छी तरह से पानी में घुल जाए, इसका कारण बस यही है। यहाँ पर एक स्प्रे की बॉटल ले ली है दोस्तों, फनल की मदद से मैंने इस शक्तिशाली जो हमारा कीटनाशक है उसे इस स्प्रे की बॉटल में डाल दिया। पूरे पौधे पर अच्छी तरह से स्प्रे करें, फलों में करें, फूलों में करें, पत्तियों में करें, पौधों के पूरे स्टेम में करें, ताकि पौधों में कीड़े ना लगने पाएँ और लगे हैं तो वो कीड़े निकल जाएं। आप इसे सप्ताह हर सप्ताह करें इसका स्प्रे, या सप्ताह में तीन दिन करें। आप इसे कुछ दिन करके देखें, आठ से दस दिन भी आप इसे करेंगे ना तो आप खुद देखेंगे आपके पौधे में बिल्कुल ताजगी आ जाएगी, पौधे आपके स्वस्थ हो जाएंगे। जो भी पौधों में बीमारी लगी है या जो भी एफिड्स का या फंगस का लगी हुई है पौधे में वो दूर हो जाएगी, चाहे वो सोइल फंगस हो चाहे प्लांट फंगस हो, बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। तो बेकिंग सोडा जो है दोस्तों बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है और इससे हमारे पौधों को बिल्कुल भी नुकसान नहीं होता है। मैं बहुत समय से इसका इस्तेमाल करते आ रही हूँ। आप मेरे सभी पौधे देख सकते हैं, सभी पौधे मेरे बहुत ही हेल्दी हैं। तो कभी मेरे पौधों में इस तरह से कभी कोई कीड़े लग जाते हैं तो मैं ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का ही इस्तेमाल करती हूँ। कभी भी केमिकल वाले पेस्टिसाइड का छिड़काव ना करें, खासकर हमारे खाने वाली सब्जियों में। एक बार आप फूलों वाले पौधों में ज़रूर डाल सकते हैं या शो के कोई प्लांट हैं उसमें आप डाल भी सकते हैं, परंतु जो खाने वाली सब्जियां उनमें कभी भी आप केमिकल वाले पेस्टिसाइड का छिड़काव ना करें। बढ़िया अच्छा पौधों को मैंने नहला दिया है एक प्रकार से इससे। और ये शाम का समय है, हमेशा शाम के समय जैसा मैंने आपको बताया कभी भी धूप में आपको ये काम नहीं करना है, नहीं तो तेज़ सनलाइट से हमारे पौधे झुलस जाते हैं जब हम उनमें पेस्टिसाइड का छिड़काव करते हैं। तो तो ये बहुत अच्छा तरीका है। और इसके साथ ही दोस्तों मैंने आपके साथ पेस्टिसाइड के दो से तीन वीडियो शेयर किए जिसमें मैंने कड़वे नीम की पत्तियों को उबालकर उसके पानी को स्प्रिंकल करना बताया है। लहसुन हरी मिर्च के पेस्ट को बनाकर छानकर भी आप पौधों में अगर स्प्रे करेंगे तो उसकी तेज गंध से भी पौधों में कीड़े नहीं लगते और यदि कीड़े लगे हैं तो वो बिल्कुल निकल जाते हैं, बिल्कुल दूर चले जाते हैं। तो बहुत अच्छा तरीका है ये, दो तीन तरीके हैं दोस्तों कि घर पर ही आप बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीके से इस शक्तिशाली पेस्टिसाइड को बनाएं और अपने पौधों पर छिड़काव करें। तो ये मेरा भिंडी का पौधा है दोस्तों, इसका वीडियो भी मैंने शेयर किया, आप देख सकते हैं कितनी फ्रेश हैं इसकी पत्तियां, कहीं भी आपको कीड़े लगे दिखाई नहीं दे रहे हैं, ना मिट्टी में फंगस लगा है, जबकि अभी तो बहुत तेज़ बारिश हुई है, बहुत लंबे समय से हमारे इस तरफ बारिश हो रही है, फिर भी मेरे पौधे आपको इतने हेल्दी दिख रहे हैं। तो पौधे अगर घर पर लगाए हैं दोस्तों तो केयर करना तो बनता है, हमें अपने पौधों को कीड़ों से बचाना तो बहुत ज़रूरी है। अरबी के पत्ते आप देख सकते हैं।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा।